पाकिस्तान ने बड़े-बड़े मन्सुवे पालकर भारत की भूमी हत्याने और अपने यहां चल रहे आंत्रिक कलह से द्यान भठकाने को लेकर दूसा हस किया था भारत तब पाकिस्तान से अच्छे समंदों के लिए प्रयास रथ था लेकिन कहा जाता है न बैरू अकारन सब काहूं सोग जो करहित अनहित ताहूं सोग यानि दुस्ट का स्वभाव ही होता है हर किसी से बिना वजह दुश्वनी करना ऐसे स्वभाव के लोग जो हित करता है उसका भी नुक्सान ही सोचते हैं इसलिए भारत की मित्रता के जवाब में पाकिस्तान दुहारा पीट में छुपने की कोशिश हुई थी लेकिन उसके बाद भारत की वीज से आपने जो पराकरम दिखाया भारत ने अपनी जो ताकत दिखाई उसे पूरी दुनिया ने देखा आप कल्पना कर सकते हैं उंचे पहड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रही हमारी सेना है हमारे वीर जवान लेकिन जीत पहाड की उचाई की नहीं भारत की से होसले और सच्ची विर्ता की हुई साथियों उस समय मुझे भी करगिल जाने और हमारे जवानों की वीर्ता के दर्शन का सोभागे मिला वो दिन मेरे जीवन के सबसे अनमोल ख्षणों में से एक है मैं देख रहा हूँ लोग करगिल विजय को याद कर रहे है सोचल मीडिया पर एक हैश्टेग करेजिन करगिल के साथ लोग अपने वीरों को नमन कर रहे है जो शहीद हुए है उन्हें सरद्धान्जली दे रहे है मैं आज सभी देशवासियों की तरफ से हमारे इन वीर जवानों के साथ साथ उन वीर माताओं को भी नमन करता हूँ जिन्होंने वाक्ति के सच्चे सबसे रहे हैं मेरा देश के नवजवानों से आगरह है शेयर करें मैं साथियों आपसे एक अगरह करता है www.galantryawards.gov.in आप उसको जरूर विजिट करें वहाँ आपको हमारे वीर पराक्रम योद्धाओं के बारे में उनके पराक्रम के बारे में बहुत सारी जानकरिया प्राप्त होगी और वो जानकरिया जब आप अपने साथियों के साथ तर्टा करेंगे भी प्रेणा का कारण बनेगी अब जरूर इस वेबसाइट को विजिट कीजिए और मैं तो कहूंगा बार-बार कीजिए साथियों कारगिल यूद्ध के समय अटल जी ने लाल के लिए से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगीख है अटल जी ने तब देश को एक मंतर की याद दिलाई थी पात्मा गांदी का मंतर था कि यदि किसी को कभी कोई दुविदा हो कि उसे क्या करना क्या न करना तो उसे भारत के सबसे गरीब और असहाय व्यक्ति के बारे में सोचना चाहिए उसे ये सोचना चाहिए कि जो वो करने जा रहा है उससे उस व्यक्ति की भलाई होगी या नहीं होगी गांदी जी के इस विचार से कि करगिल युदिन ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है ये मंत्र था कोई महत्वपूर्ण निर्ने लेने से पहले एक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पाहडियों में अपने प्राणों की आहूति दी थी आईए अटल जी की आवाज में ही उनकी इस भावना को हम सुने समझे और समय की मांग है कि उसे स्विकार करे हम सभी को याद है कि गांदी जी ने हमें एक मंत्र दिया था उन्होंने कहा था कि कोई जविधा हो कि तुमें क्या करना है कि एक के बारे में पूछो कि और स्वेम से पूछो कि क्या तुम जो करने जा रहे हैं उससे उसे लाई होगी है कि में तुरा मंत्र दिया है कि महत्र रूप है जिसमें उन दुर्गम पहाड़ियों में साथियों युद्ध की परिस्थिति में हम जो बात करते हैं उसका सीमा पर डटे सैनिक के मनोबल पर उसके परिवार के मनोबल पर बहुत गहरा असर पड़ता है ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए और इसलिए हमारा आचार हमारा विहवार हमारी वानी हमारे बयान हमारी मर्यादा हमारे लक्ष सभी कसोटी में ये जरूर रहना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं कहरे हैं उससे सैनिकों का मनोबल बढ़े हैं उनका सम्मान है राष्ट सर्वोपरी का मंत्र लिए एक ताके सुत्र में बंदे देशवासी हमारे सैनिकों की ताकत को कई हजार गुना बढ़ा देते हैं कभी कभी हम इस बात को समझे बिना सोशल मीडिया पर ऐसी चीजों को बढ़ावा दे देते हैं जो हमारे देश का बहुत नुक्षान करती हैं कभी कभी जिग्या सावात करते रहते हैं पता है गलत है आज कल युत केवल सिमाव पर ही नहीं लड़े जाते हैं देश में भी कई मोर्चो पर एक साथ लड़ा जाता है और हर एक देशवासी को उसमें अपनी भूमी का तय करनी होती है हमें भी अपनी भूमी का देश की सीमा पर दूर्गम परिस्तितियों में लड़ रहे सैनिकों को याद करते हुए तय करनी होगी मेरे प्यारे देशवासियों पिछले कुछ महनों से पूरे देश ने एक जूट होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है उसने अनेक आशन काउन का साभित कर दिया है आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है साथ ही हमारे देश में कोरोना से मृत्यु दर्भी दुनिया के जादातर देशों से काफी कम है निश्चित रुप से एग भी व्यक्ति को खोना दुखत है लेकिन भारत अपने लाखों देशवास्यों का जीवन बचाने सफल भी रहा है लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है हमें बहुत ही जादा सतर्क रहने की जरूरत है हमें ये ध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है मास्क लगना या गम्छे का उप्योग करना बोगज की दुरी लगातार हाथ धोना कहीं पर भी थूंकना नहीं साव सफाई का पूरा जान रखना यही हमारे हत्यार है जो हमें कोरोना से बचा सकते हैं कभी कभी हमें माक्स से तकलीफ होती है और मन करता है कि चहरे पर से मास्क हटा दे बाचित करना शुरू करते हैं जब मास्क की जरूरत होती है जादा उसी समय मास्क हटा देते हैं ऐसे समय मैं आप से आगर करूँगा जब भी आपको मास्क के कारण परेशानी फिल होती हो मन करता हो उतार देना है तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण कीजिए अब देखी वह मास्क पहन करके गंटों तक लगातार हम सब के झीवन को बचाने के लिए जुटे रहते हैं आठ-ाठ-10-10 गंटे तक मास्क पहने रखते हैं क्या उनको तकलिब नहीं होती होगी थोड़ा सा उनका स्मर्ण कीजिए आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते इसमें जराबी कोता ही न बरतनी है न किसी को बरतने देनी है एक तरब हमें कोरोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजक्ता और सतर्क्ता के साथ लड़ना है तो दूसरी और कठोर महनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई जो भी कर्तब भी हम निभाते हैं उसमें गति लानी है उसको भी नई उंचाई पर ले जाना है साथियों कोरोना काल में तो हमारे ग्रामिन ख्षेत्रों ने पूरे देश को दिशा दिखाई है गावों से स्थानिय नागरिकों के ग्राम पंचायतों के अनेक अच्छे प्रयास लगाता सामने आ रहे हैं जम्मू में एक ग्राम त्रेवा ग्राम पंचायत है वहाँ की सरपंच है बलबीर कौर जी मुझे बताया गया कि बलबीर कौर जी ने अपनी पंचायत में 30 बेड का एक कौरंटाइन सेंटर बनवाया पंचायत आने वाले रास्तों पर पानी की भवस्ता की लोगों को हाथ दोने में कोई दिक्कत नहो इसका इंतजाम करवाया इतना ही नहीं ये बलबीर कौर जी खुद अपने कंदे पर स्प्रेपम टांक कर वॉलेंटियर्स के साथ मिलकर पूरी पंचायत में आसपार के छेतर में सैनिटाइजेशन का काम भी करती है ऐसी ही एक और कश्मीरी महला सरपंच है गांदरवल के चौटली वार की जैतुना बेगम जैतुना बेगम जी ने तै किया कि उनकी पंचायत कौरोना के खिलाब जंग लड़ेगी और कमाय के लिए अवसर भी पैदा करेगी उन्होंने पूरे इलाके में फ्री मास्क बाटे फ्री राशन बाटा साथ ही उन्होंने लोगों को फसलों के बीच और सेव के पौधे भी दिये ताकि लोगों को खेती में बागवानी में दिक्कत ना आये साथियों कश्मीर से एक और प्रियर घटना है यहाँ अनंतनाग में मिन्सिपल प्रेसिडेंट है स्रीमान महमद इकबाल उन्हें अपने इलाके में सैनिटाइजेशन के लिए स्प्रेयर की जरुवत थी उन्होंने जानकारी जुटाई तो पता चला कि मशीन दूसरे सहर से लानी पड़ेगी और किमत भी होगी 6 लाक रुपी है तो स्रीमान इकबाल जी ने खुद ही प्रयास करके अपने आप स्प्रेयर मशीन बना ली और वो भी केवल 50,000 रुपीय में ऐसे कितने ही और उदारण है पुरे देश में कौने कौने में ऐसी कई प्रेयर घटनाएं रोज सामने आती हैं ये सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं चौनोती आई लेकिन लोगों ने उतनी ही ताकत से उसका सामना भी किया मेरे पहरे देशवासियों सही एप्रोच से सकारादमग एप्रोच से हमेशा आपदा को अउसर में विपत्ति को विकास में बदलने में बहुत मदद मिलती हैं अब ही हम कोरोना के समय भी देख रहे हैं कि कैसे हमारे देश के युवाओं महिलाओं ने अपने टालेंट और स्कील के दम पर कुछ नए प्रयोक शुरू किया हैं बिहार में कई वुमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप्स ने मदवनी पेंटिंग वाले मास बनाना शुरू किया है और देखते ही देखते यह खुब पपलिर हो गया है ये मदवनी मास एक तरह से अपनी परंपरा का प्रचार तो करते ही हैं लोगों को स्वास्त के साथ रोजगारी भी दे रहे हैं आप जानते ही हैं नौर्थ इस्ट में बैंबू यानि बांस कितनी बड़ी बात्रा में होता है अब इसी बांस से त्रिपुरा, मनिपूर, असम के कारिगरों ने हाई क्वालिटी की पानी की बातल और टिफिन बॉक्स बनाना शुरू किया है बांबू से आप अगर इनकी क्वालिटी देखेंगे तो भरोसा नहीं होगा कि बांस की बातले भी इतनी शांदार हो सकती हैं और फिर ये बातले इको फ्रेंडली भी हैं इन्हें जब बनाते हैं तो बांस को पहले नीम और दूसरे आउस्षदिय पौंदों के साथ उबाला जाता है इससे इनमें आउस्षदिय गून भी आते हैं छोटे छोटे स्थानिय प्रोडक्ट से कैसे बड़ी सफलता मिलती है इसका एक उधारन जारखन से भी मिलता है जारखन के विशुनपूर में इन दिनों तिस से ज़्यादा समू मिल करके लेमन ग्रास की खेती कर रहे हैं लेमन ग्रास चार महिनों में तयार हो जाती है और उसका तेल बाजार में अच्छे दामों में बिकता है इसकी आजकल काफी मांग भी है मैं देश के दो इलाकों के बारे में भी बात करना चाहता हूँ दोनों ही एक दूसरे से सेंकडो किलोमेटर दूर है और अपने अपने तरीके से भारत को आत्मनिर भर बनाने के लिए कुछ हट करके काम कर रहे हैं एक है लदाख और दूसरा है कच्छ ले और लदाख का नाम सामने आते ही खुबसुरत वादियां और उचे उचे पहडों के द्रश्य हमारे सामने आ जाते हैं ताजी हवा के जोके मसूस होने लगते हैं वही कच्छ का जिक्र होते ही रेगिस्तान दूर दूर तक रेगिस्तान कहीं पैड पाउधा भी नजर ना आए इस सब हमारे सामने आ जाता है लदाख में एक विशिष्ट फल होता है जिसका नाम चूली या एप्रिकोट यानि खुबानी है यह फ़सल इस खेत्र की एकोनोमी को बदलने की ख्षमता रखती है परतो अपसोस की बात यह है कि सप्लाई चेन मौसम की मार जैसे अनेक चुनवतियों से यह जूचता रहता है इसकी कम से कम बरबादी हो इसके लिए आजकाल एक नए इनोविशन का इस्तमाल सुरू हुआ है एक डूएल सिस्टिम है जिसका नाम है सोलार अप्रिकोट ड्रायर एंड स्पेस हीटर यह खुबानी और दुसरे अन्य फलों यह सबजियों को जरुवत के अनुसार सुखा सकता है और वो भी हाईजेनिक तरीके से पहले जब खुबानी को खेतों के पास उखाते थे तो इससे बरबादी तो होती ही थी साथ ही धूल और बारिस के पानी की वज़े से फलों की क्वालिटी भी प्रभावित होती थी दूसरी और आजकल कच्छ में किसान ड्रेगन फ्रूट्स की खेती के लिए सरानिय प्रयास कर रहे हैं बहुत से लोग जब सुनते हैं तो उन्हा असर होता है कच्छ और ड्रेगन फ्रूट्स लेकिन महां आज कई किसान इस कार्य में जूटे हैं फल की गुणवत्ता और कम जमिन में ज़्यादा उत्पात को लेकर काफी इनोवेशन की जा रहे हैं मुझे बताया गया है कि ड्रेगन फ्रूट्स की लोग प्रित्या लगातार बढ़ रही है विशेश कर नास्ते में इस्तमाल काफी बढ़ा है कच के किसानों का संकल्प है कि देश को ड्रेगन फ्रूट्स का आयात न करना पड़े यही तो आत्म दिरभरता की बात है साथियों जब हम कुछ नया करने का सोचते हैं इनोवेटिव सोचते हैं तो ऐसे काम भी संभव हो जाते हैं जिन काम तोर पर कोई कलपना नहीं करता जैसे कि बिहार के कुछ जिवाओं को ही लीजिए पहले सामाने नोकरी करते थे एक दिन उन्होंने ताय किया कि वो मोती यहने पल्स की खेती करेंगे उनके एक शेत्र में लोगों के इस बारे में बहुत पता नहीं था काफी कमाई करी रहे हैं उन्होंने मुझफरपूर, बेगुसराय और पत्ना में अन्य राज्यों से लोटे प्रवासी मद्दूरों को इसकी ट्रेनी देनी भी शुरू कर दी है कि तने ही लोगों के लिए इससे आत्म निर्भरता के रास्ते खुल गए है साथियों, अभी कुछ दिन बाद रक्षा बंधन का पावन परवा आ रहा है मैं इन दिनों देख रहा हूँ कि कई लोग और संस्ताएं इस बार रक्षा बंधन को अलग तरीके से मनाने का अभियान चला रहे हैं कई लोग इसे भोकल और लोकल से भी जोड रहे हैं और बाद भी सही है हमारे परव, हमारे समाज के हैं, हमारे घर के पास ही किसी व्यक्ति का व्यापार बढ़े, उसका भी परव खुशाल हो तब परव का आनन कुछ और हो जाता है सभी देश वाईशों को रक्षा बंदन की बहुत बहुत शुब कामना है साथियों, साथ अगस को नेशनल हैंडूम डे है भारत का हैंडूम, हमारे हैंडिक्राप अपने आप में सैंक्रों वर्सों का गरों में इत्यास समेटे हुए है हम सभी का प्रयास होना चाहिए कि न सिर्फ भारती हैंडूम और हैंडिक्राप का जादा से जादा उप्योग करें बल्कि इसके बारे में हमें जादा से जादा लोगों को बताना भी चाहिए भारत का हैंडूम और हैंडिक्राप कितना रीच है इसमें कितनी विवीतता है ये दुनिया जीतना जादा जानेगी उतना ही हमारे लोकल कारीगरों और बुनकरों को लाग होगा साथियों, विशेशकर मेरे युवा साथियों हमारा देश बदल रहा है कैसे बदल रहा है कितनी तेजी से बदल रहा है कैसे एक शेत्रों में बदल रहा है एक सकारात्मक सोच के साथ अगर निगार डाले तो हम खुद अचंबित रह जाएंगे एक समय था जब खेल कुछ से लेकर के अन्य सेक्टर्स में अधिकतर लोग या तो बड़े-बड़े शहरों से होते थे या बड़े-बड़े परिवार से अपर नामी, गिरामी, स्कूल यार कॉलेज से होते थे अब देश बदल रहा है गावों से, छोटे सहरों से, सामान्य परिवार से हमारे युवां आगे आ रहे हैं सफलता के नए सिखर चूम रहे हैं ये लोग संकटों के बीच भी नए नए सपने संजोते हुए आगे बढ़ रहे हैं कुछ ऐसा ही हमें अभी हाली में जो बॉर्ड एक्जाम्स के रिजल्ट आए उसमें भी दिखता है आज मन की बात में हम कुछ ऐसे ही प्रतिवाशाली बेटे बेटियों से बात करते हैं ऐसी ही एक प्रतिवाशाली बेटी है कृतिका नांदल कृतिका जी हरियाना में पानी पत्से हैं हलो कृतिका जी नमस्ते नमस्ते सर इतने अच्छे परणाम के लिए आपको बहुत बहुत बधाई धन्यवाद सर और आपको तो इन दिनों टेलीफोन लेते लेते भी आप ठग गई होगी इतने सारे लोगों के फोन आते होंगे जी सर और जो लोग बधाई देते हैं वो भी गर्व मैसूस करते होंगे कि वो आपको जानते हैं आपको कैसा लग रहा है सर बहुत अच्छा लग रहा है पेरेंस को प्राउड फिल कराके वो खुद को भी इतना प्राउड फिल हो रहा है अज़ा ये बताइए कि आपके सबसे बड़ी प्रेरना कौन है सर मेरी मम्मी है सबसे बड़ी प्रेरना तो मेरी वाँ अच्छा आप मम्मे से क्या सीख रही है सर उन्होंने अपनी जिंदगी में इतनी मुश्किले देखे फिर भी वो इतनी बोल्ड और इतनी स्ट्रोंग है सर उन्हें देख देख कि इतनी प्रेर ना मिलते कि मैं भी उनी की तरह बनू मा कितने पड़ी लिखी है सर बीए किया है उन्होंने बीए किया हुआ है जी सर तो मा आपको सिखाती भी होगी जी सर सिखाती है दुनियादारी के बारे में हर बात बताती है तो डारती भी होगी जी सर डारती भी है अच्छा पेटा आप आगे क्या करना चाहती है सर हम डॉक्टर बनना चाहते हैं अलो वा देखिए डॉक्टर बनना आसान काम नहीं है जी सर डिकिरी तो प्राप्त कर लेगी क्योंकि आप बड़ी तेज़े स्वी हो पेटा लेकिन डॉक्टर का जीवन जो है वो समाज के लिए बहुत समर्पित होता है जी सर उसको कभी रात को चेंज से सो भी नहीं सकता है कभी भी पेशन का फोन आजाता है एस्पताल से फोन आजाता है उसको दोड़ना पड़ता है एक प्रगार से 24 by 7 365 days डॉक्टर की जिन्दगी लोगों की सेवा में लगी रहती है और खत्रा भी रहता है क्योंकि कभी पता नहीं आजकल के जिस्पकार की बिवारिया है तो डॉक्टर के सामने भी बहुत बड़ा संकट रहता है जी सर अजा कृतिका भर्याना तो खेलकूद में पुरे हिंदुस्तान के लिए हमेशा ही प्रेणा देने वारा प्रोज्षान देने वारा राज जी रहा है अजे सर तो आप भी तो कुछ खेलकूद में भाग लेती है क्या कुछ खेलकूद पसंद है क्या आपको सर बास्केट बॉल खेलते थे स्कूल में थे जम अच्छा आपके उचाई कितनी है ज्यादा है उचाई नहीं सर पांच दो की है अच्छा तो फिर तुम्हारे खेल में पसंद करते हैं सर वो तो बस पैशन है खेल लेते हैं अच्छा अच्छा चलिए कुर्तिका जी आपके माता जी को मेरी तरब से प्रणाम कहिए उन्होंने आपको इस प्रकार के योग्य बनाया आपके जीवन को बनाया आपके माता जी को प्रणाम और आपको बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत शुब कामना है आये अब हम चलते हैं Kerala, Ayrana Kulam, Kerala के नौजवान से बात करेंगे Hello Hello Sir, Namaskar So Vinayak, congratulations Thank you Sir Shabash Vinayak, Shabash So how is the josh? Hi Sir Do you play any sport? Badminton Badminton? Yes In a school or you had any chance to take a training? No, in school we have already get some training from our teachers and we get the opportunity to participate outside from the school itself. How many states you have visited? I have visited only Kerala and Tamil Nadu. Only Kerala and Tamil Nadu. Yes. So would you like to visit Delhi? Yes sir, now I am applying to Delhi University for my higher studies. Wow, so you are coming to Delhi? Yes sir. Tell me, do you have any message for fellow students who will give board exams in future? Hard work and proper time utilization. So it is perfect time management. Yes sir. So Vinayak, I would like to know your hobbies. First of all, badminton. Mm-hmm. And then reading. Mm-hmm. So are you active on social media? No, we are not allowed to use any electronic items or gadgets in the school. So you are lucky. Yes sir. Well, Vinayak, congratulations again and wish you all the best. Thank you sir. Slip into a very short commercial break here on India Today. We've got lots more coming on the other side. Stay with us. Hi everyone, Preeti Chaudhary here. Hope you like this video. For latest news and analysis, like and subscribe to the India Today YouTube channel. And don't forget to press the bell icon to stay updated. Thank you for watching.